ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। दोस्तों, वट सावित्री का व्रत कैसे रखें, कैसे इसकी पूजा करें, वट सावित्री का व्रत कब रखा जाएगा, 18 मई को या 19 मई को, वट सावित्री की पूजा सामग्री में किन किन चीज़ों को शामिल करना चाहिए, जो सुहागन महिलाएं पहली बार इस व्रत को कर रही हैं उन्हें किन किन बातों का ध्यान रखना है, व्रत का पारण किस तरीके से करना है, व्रत का संकल्प लेते समय किस मंत्र का उच्चारण करना चाहिए। हिंदू पंचांग के अनुसार जेठ मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या के दिन वट सावित्री का व्रत रखा जाता है। इस साल 18 मई 2023 को अमावस्या तिथि रात को नौ बजकर बयालीस मिनट से शुरू होगी, जो 19 तारीख को नौ बजकर बाईस मिनट पर रात के समय समाप्त होगी। तो ऐसे में ये व्रत 19 मई को रखा जाएगा। अखंड सौभाग्य की प्राप्ति के लिए महिलाएं वट वृक्ष की पूजा करती हैं। वट वृक्ष को बरगद के नाम से भी जाना जाता है। कहते हैं बरगद के पेड़ में त्रिदेव, ब्रह्मा, विष्णु और महेश का वास होता है, जिसके कारण इस वृक्ष के नीचे बैठकर पूजा करने से, वट सावित्री की कथा सुनने से सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। चलिए अब जानते हैं जो महिलाएं पहली बार वट सावित्री का व्रत रख रही हैं उनको व्रत का संकल्प लेते समय किस मंत्र का उच्चारण करना चाहिए और कौन सी गलतियों से बचना चाहिए। वट सावित्री का व्रत करते समय इस दिन आपको ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान करना है। भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी का ध्यान करते हुए हाथ में गंगा जल लेकर आपको व्रत का संकल्प लेना है। संकल्प लेते समय आपको इस मंत्र का उच्चारण करना है। मम वैद व्याधि सकल दोष परिहार्थर्थ ब्रह्मा सावित्री प्रीत्यर्थ है सत्यवत्स सावित्री प्रीत्यर्थ चय vat savitri vrat मह करिष्ये से। व्रत का संकल्प पूरा होने के बाद में आपके हाथ में जो गंगा जल है उसको थोड़ा सा अपने दाहिने और बाएं ओर छिड़क कर थोड़ा सा अपने सर के ऊपर को छिड़क दीजिए। इसके बाद में ध्यान रखें, जो भी महिलाएं व्रत रखती हैं उन्हें सोलह श्रृंगार करना चाहिए, क्योंकि ये व्रत करवा चौथ के व्रत के समान ही होता है और पति की लंबी आयु के लिए ये व्रत रखा जाता है। तो इस दिन महिलाओं को नीले और काले रंग के वस्त्रों से परहेज करना चाहिए। काले या नीले रंग की चूड़ियाँ नहीं पहननी चाहिए। इस दिन आपको लाल, हरे, पीले रंग के वस्त्र पहनने चाहिए। सोलह श्रृंगार करना चाहिए। जो महिलाएं पहली बार इस व्रत को रख रही हैं उन्हें व्रत का प्रारंभ अपने मायके से करना चाहिए। सुहाग की सामग्री अपने मायके की ही प्रयोग करनी चाहिए। कपड़े से लेकर सुहाग का सारा सामान उनका मायके का होना चाहिए। वट सावित्री का व्रत संपूर्ण श्रद्धा भाव के साथ, पवित्रता के साथ इस व्रत को रखते हुए पति सहित परिवार के सभी सदस्यों के स्वस्थ रहने की कामना करनी चाहिए। व्रत का पारण शाम के समय किया जाता है, तो शुभ मुहूर्त में अपने व्रत का पारण जरूर करें। जितना महत्वपूर्ण व्रत होता है उतना ही महत्वपूर्ण होता है व्रत का पारण। व्रत का पारण कर आप भीगे हुए चने खाकर भी कर सकते हैं। कहते हैं इसमें 11 भीगे हुए चने खा सकते हैं या बरगद की कोमल कपल खाकर भी आप व्रत का पारण कर सकते हैं। vat savitri vrat में आम चना, पूरी, खरबूजा, पुए जो सभी सामान आपने अपने घर में बनाया है इससे आप वट वृक्ष की पूजा करनी चाहिए। जब व्रत पूरा होता है तो इन सब चीज़ों को भी आप खा सकते हैं। ये व्रत दो तरीके से रखा जाता है। यदि आप पहली बार व्रत रख रहे हैं तो ये आप संकल्प लीजिए कि आपको ये व्रत फलाहार रखना है या शाम के समय आपको अन्न खाना है। यदि आप फलाहार खाते हैं तो व्रत खोलने के बाद आप फल खा सकते हैं।
फलहार कुछ भी खा सकते हैं, लेकिन यदि आप अन्न खाते हैं तो अन्न आपका सात्विक होना चाहिए, लहसुन प्याज का खाना नहीं होना चाहिए। चलिए अब जानते हैं वट सावित्री पूजा सामग्री में किन किन चीज़ों को आपको शामिल करना चाहिए। इसमें सबसे पहली चीज़ जो आपको रखनी है, बरगद का फल होना चाहिए, धूप, मिट्टी का दिया, फल, फूल, रोली, सिंदूर, अक्षत टूटे हुए नहीं होने चाहिए, जल से भरा हुआ कलश, कच्चा सूत का धागा, सुहाग का सामान, जो सोलह श्रृंगार का सामान आता है वो आपको रखना है, बांस का पंखा रखना है, लाल रंग का कलावा रखना है, भीगे हुए चने ज़रूर होने चाहिए, घर पर बने हुए अगर आपके पकवान हैं तो वो आप रख सकते हैं, व्रत की पुस्तक रख सकते हैं, क्योंकि जब आप कथा सुनते हैं या दूसरों को सुनाते हैं तो इससे भी आपके व्रत का आपको संपूर्ण लाभ मिलता है। वट सावित्री की पूजा किस तरीके से करनी है, इस दिन सुहागन महिलाओं को ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान करके सोलह श्रृंगार करना है। इसके बाद पूजन की सभी सामग्री को एक डलिया में या थाली में रख सकते हैं। वट वृक्ष के नीचे जाकर वहां सफाई करके गंगा जल छिड़क कर उस जगह को शुद्ध कर ले। इसके बाद में वहां पर आपको सत्यवान और सावित्री की मूर्ति रखनी है। इन पर आपको धूप लगानी है, दीप, रोली, सिंदूर से इनका पूजन करना है। चावल आप छिड़क दीजिए, लाल कपड़ा सत्यवान और सावित्री को अर्पित करें, फल उनको समर्पित करें। बांस के पंखे से आपको सावित्री और सत्यवान को हवा करनी है। बरगद के पत्तों को अपने बालों में लगा सकते हैं। इसके बाद बरगद के पेड़ में आपको सात, पाँच, ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन या एक सौ आठ जितनी भी आपको परिक्रमा करनी है अपनी इच्छा के अनुसार आप परिक्रमा कर सकते हैं। इसके बाद में सावित्री और सत्यवान की कथा आप पंडित जी से सुन सकते हैं या कथा को खुद भी पढ़ सकते हैं या दूसरी महिलाओं को सुना भी सकते हैं और महिलाओं से भी सुन सकते हैं। इसके बाद में जिस पंखे से आपने सत्यवान और सावित्री को हवा की थी उनकी मूर्ति को, उसी पंखे से अपने पति को हवा करें, उनका आशीर्वाद लें। शाम के समय इसमें मोटा मीठा भोजन किया जाता है, यानी कि फलहार किया जाता है। जब आप कच्चा सूत लेकर वट वृक्ष की परिक्रमा करते हैं तो कम से कम आपको सात परिक्रमा जरूर करनी चाहिए। सात परिक्रमा करना सबसे अच्छा माना जाता है। इसके अलावा हाथ में भीगा हुआ चना लेकर सावित्री और सत्यवान की कथा सुननी चाहिए। इसके बाद में कुछ भीगा हुआ चना और कुछ धन वस्त्र अपनी सास को देकर उनका आशीर्वाद जरूर ले। चलिए अब जानते हैं वट सावित्री पूर्णिमा व्रत पूजा का मंत्र क्या है। ओम नमः ब्रह्मणा सर्व सावित्री इहा गच्छ इह तिष्ठ सुप्रीति तिष्ठता भवै। इस मंत्र का जाप करते हुए आप अपने वट सावित्री के व्रत की पूजा कर सकते हैं। वट सावित्री का व्रत करते समय संकल्प जरूर लेना चाहिए। इसके अलावा व्रत में आप भीगे हुए चने का पारण जरूर करें। जब भी पारण करें तो व्रत में मतलब भीगे हुए चने आपको जरूर खाने चाहिए। पहली बार व्रत कर रहे हैं तो किस तरीके से व्रत रखना है, फलाहार रखना है या खाना खाकर रखना है, इसका आपको पहली बार में ही संकल्प ले लेना चाहिए, तभी आपका व्रत पूर्ण होता है। और जितने भी आप आगे वट सावित्री के व्रत रखते हैं उसी तरीके से आपको ये व्रत रखने चाहिए। उम्मीद करती हूँ दोस्तों वीडियो में दी गई जानकारी से आप लाभ जरूर उठाएंगे। वीडियो अगर पसंद आई तो फ्रेंड फैमिली के साथ में लाइक शेयर जरूर कीजिए। चैनल पर पहली बार आवाज़ सुन रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले ताकि ऐसी ही और वीडियो आपको समय से मिल सके। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक स्वस्थ रहिए, खुश रहिए।